आपके पास redmi 13c है या 13 सीरीज़ के अलावा कोई और फ़ोन है तो यहाँ पे आप hide app कैसे यूज़ कर सकते हैं, कैसे उसको अनहाइड कर सकते हैं, फुल सेटिंग आपको बताने वाली हूँ। तो इसके लिए आपको क्या करना है, ये जो सिक्योरिटी का आइकन है ना, आपको इस पर क्लिक करना है। इस टाइप से ये ओपन हो जाएगा। इसके बाद hide app का ऑप्शन आपको देखने को मिलता है, आप इस पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पे आपको जो एप्लीकेशन हाइड करना है होम स्क्रीन से आप इस ऑन कर लेंगे, ठीक है। तो जो ब्लू कलर के हैं ये आपके स्क्रीन से हाइड हो चुके हैं। इसके बाद आपको सेटिंग पे जाना है। सेटिंग से आप यहाँ पे इसके नोटिफिकेशंस को भी हाइड करना चाहते हैं तो इसे ऑन कर देंगे। ऐप लॉक अगर आप यूज़ करना चाहते हैं इसके लिए तो आप इसे ऑन कर देंगे। जब भी आप hide app को देखेंगे तो ऐप लॉक डालना पड़ेगा। इसके बाद यहाँ पे गेस्चर का ऑप्शन आता है, तो गेस्चर आपको यूज़ करना है तो ऑन कर देंगे। इसके बाद बैक कर लेंगे। अब एप्लीकेशन आपका हाइड हो चुका है। अब हाइड एप्लीकेशन को देखने के लिए आपको स्क्रीन पे ऐसे करना है, मतलब दो फिंगर से ऐसे टच करके इसको ऐसे ओपन करेंगे तो ये एक तरह का गेस्चर होता है, और अपना ऐप लॉक एंटर करेंगे तो देख सकते हैं ये एप्लीकेशन हमने हाइड की थी वो शो हो जाएगी, ठीक है। यहाँ पे क्लिक करेंगे तो डायरेक्ट आप इसी सेटिंग पे आ सकते हैं। ऐड पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप एप्लीकेशन को अनहाइड कर सकते हैं। बैक कर लेंगे तो देख सकते हैं ये अब इतनी एप्लीकेशंस बची हैं। अब सारी की सारी अनहाइड करनी है तो इसके बाद इस ऐसे करके बैक कर लेंगे। तो अब आप ऐसे करेंगे ना तो हाइड एप्लीकेशन तो कोई रही नहीं गई है तो कैसे शो करेगा। तो इस टाइप से आप हाइड अनहाइड कर लेंगे। इसी टाइप की इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए आई बटन पे क्लिक कर लेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।